हेलो गाइस, कभी कभी हमें इस तरह के सेंटेंस बोलने की ज़रूरत पड़ जाती है, जैसे कि तुमने उसे देखने ही क्यों दिया, या फिर तुमने उसे हाथ लगाने ही क्यों दिया, या फिर तुमने उसे बोलने ही क्यों दिया, या फिर तुमने उसे अंदर ही क्यों आने दिया। गाइस, इस तरह के सेंटेंस में आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस किया होगा कि क्यों आने दिया शब्द का बार बार यूज़ हो रहा है। चलिए गाइस, इस तरह के सेंटेंस को बनाने के लिए Structure देख लेते हैं। Structure: why did plus subject plus let plus noun object pronoun plus verb की फर्स्ट फॉर्म। चलिए गाइस, let का मतलब समझ लेते हैं। लेट ने देना, करने देना। चलिए गाइस, ऑब्जेक्ट प्रोनाउन का मतलब समझ लेते हैं। Object pronoun me, us, you, her, it, them, etc। Guys, ये सभी ऑब्जेक्ट प्रोनाउन हैं। चलिए इसको अच्छी तरह से समझने के लिए एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुमने उसे देखने ही क्यों दिया? Why did you let him see. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुमने उसे हाथ लगाने ही क्यों दिया? Why did you let him touch. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुमने उसे बोलने ही क्यों दिया? Why did you let him speak. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुमने उसे अंदर ही क्यों आने दिया? Why did you let him come inside. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुमने उसे खेलने ही क्यों दिया? Why did you let him play. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुमने उसे जाने ही क्यों दिया? Why did you let him go. चलिए गाइस, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुमने उसे कार चलाने ही क्यों दिया? Why did you let him drive the car. चलिए गाइस, कुछ सेंटेंस आपको होमवर्क में दिए जा रहे हैं, इसे आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तुमने ऐसा होने ही क्यों दिया?
Hello everyone, my name is Vinod Singh. Welcome to my channel Vinod study centre. अगर वीडियोस को सीखने को मिला तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम रोज़ मिल सकें।